17 अक्टूबर इस नवरात्रि 6 राशियों पर होंगी माता रानी की कृपा और इन 6 राशियों की जीवन के सारे दुख तकलीफों से छुटकारा मिलने वाला है। प्रत्येक साल में नवरात्रि का पर्व 4 बार मनाया जाता है, जिसमें से 2 गुप्त नवरात्रि होती हैं, एक शारदीय नवरात्रि तथा दूसरी चैत्र नवरात्रि होती हैं। इस बार शारदीय नवरात्रि का पर्व 17 अक्टूबर से शुरू हो रहा है। शास्त्रों के अनुसार इस बार के शारदीय नवरात्रि में सर्वार्थ सिद्धि योग के साथ कई अन्य योग भी बनेंगे, जो कि माँ की आराधना के लिए बहुत ही शुभ होंगे। वहीं ज्योतिष की माने तो इन खास योगों के प्रभाव से इस शारदीय नवरात्रि में कुछ लोगों को बहुत ही भाग्यशाली रहने वाला है और कुछ राशियों की किस्मत चमकने वाली है। तो चलिए जानते हैं उन भाग्यशाली राशियों के बारे में जिनके लिए यह शारदीय नवरात्रि बहुत ही शुभ रहने वाला है। तो मित्रों, आपसे आग्रह है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें। उससे पहले इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर लें, ताकि रोजाना राशिफल आपको समय से मिल सके और आप आने वाले दिनों को बेहतर बना सकें। तो मित्रों, सबसे पहले जो राशि हैं जो कि बहुत ही भाग्यशाली और शुभ राशि हैं वो हैं मेष राशि। मित्रों, साल 2020 शारदीय नवरात्रि मेष राशि के जातकों के लिए बेहद शुभ रहेंगे। मेष राशि के जातकों के जीवन में विवाह के योग बनने की संभावना है। इसके साथ ही आपको प्रेम में सफलता मिल सकती है। इसलिए नवरात्रि 9 दिनों माँ की आराधना जरूर करें। मेष राशि के जातकों को नवरात्र के इन 9 दिनों में माता रानी की विशेष कृपा प्राप्त होंगी और लाभ से अपार धन दौलत की प्राप्ति होने वाली है। मित्रों, अगली राशि जो है जो कि भाग्यशाली हैं वो हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि के जातकों के लिए शारदीय नवरात्रि बहुत ही शुभ रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन में खुशियों के साथ साथ आपको संतान सुख के मिलने के प्रबल योग हैं। नौकरी के क्षेत्र में भी आपका परिवर्तन हो सकता है। वहीं आपको नौकरी पेशा वाले लोगों को प्रमोशन और धन लाभ हो सकता है। इसलिए इस बार आप नवरात्रि में माँ को प्रसन्न करने के लिए व्रत और माँ की आराधना जरूर करें। मित्रों, अगली सबसे भाग्यशाली राशि की बात करें तो अगला है कर्क राशि। इस नवरात्रि भाग्यशाली राशियों में कर्क राशि भी शामिल है। माता रानी के आशीर्वाद से आपको घर परिवार का सुख मिलेगा। आपके जीवन में सुख और वैभव बढ़ेंगे। आपके द्वारा किए जा रहे कार्य में सफलता के साथ साथ मान सम्मान मिलेंगे। इस नवरात्रि दुर्गा माता की पूजा जरूर करें। मित्रों, अगली और सबसे भाग्यशाली राशि की बात करें तो वह है मित्रों तुला राशि। तुला राशि के जातकों को उन भाग्यशाली राशियों में से रखा गया है जिन पर इस नवरात्रि माता रानी की कृपा बरसने वाली है। मां के आशीर्वाद से आपको अस्थायी संपत्ति के साथ साथ लाभ मिल सकता है, धन वृद्धि के योग बन सकते हैं। आपके जीवन में चल रही परेशानियां धीरे धीरे दूर होंगी और 9 दिनों में माता दुर्गा की पूजा आराधना सच्ची भक्ति से आपको जीवन में लाभ की प्राप्ति हो सकती है। मित्रों, अगली और सबसे भाग्यशाली राशि की बात करें तो मित्रों वह है कुंभ राशि। कुंभ राशि के लिए यह नवरात्रि बहुत ही शुभ समाचार लेकर आया है। आपके लिए यह नवरात्रि लाभदायक और बहुत ही शुभ रहेंगी। इस समय आपकी आय में बढ़ोतरी होने के योग हैं। सोचे हुए काम भी माता रानी के आशीर्वाद से और आपकी कोशिशों से पूरी होने की संभावना रह सकते हैं। इस नवरात्रि आपको जीवन में विशेष बड़ी खुशखबरी हासिल होने वाली है। आप अपने दुख तकलीफों से छुटकारा पाने वाले हैं। अगली और भाग्यशाली राशि की बात करें तो मित्रों अगली और सबसे जो आखिरी राशि है वो है कन्या राशि। मित्रों, इस नवरात्रि कन्या राशि के लोगों को उन भाग्यशाली राशियों में शामिल किया गया है जिन पर माता रानी की कृपा बरसने वाली है। कन्या राशि के लिए यह नवरात्रि काफ़ी ज़्यादा भाग्यशाली रहेगा। आपके भौतिक सुखों में वृद्धि होंगी, दोस्तों से कोई बड़ी मदद मिल सकती है, साथ ही जरूरी काम भी माता दुर्गा के आशीर्वाद से पूरे होंगे। आर्थिक तरक्की मिलने का योग बन रहे हैं। आपका दिन बेहतर बने इसके लिए कमेंट बॉक्स में जय माता दी अवश्य लिखें। आपका दिन शुभ हो, मंगलकारी हो। जय मां बिंदुवासिनी।